तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे redmi note 11 phone में ऐप्स लॉक कैसे करते हैं। ऐप्स को लॉक करने के बाद उसको अनलॉक करने के लिए हम कैसे Fingerprint और फेस को यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों इस फ़ोन में ऐप्स लॉक के साथ जुड़े कुछ फीचर्स है जो बहुत ही यूज़फुल है, वो भी हम जानेंगे। दोस्तों वीडियो छोटा सा होगा, वीडियो को पूरा देख लेना। दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए मैं इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आप ऐप्स को लॉक करने के बाद कोई भी प्रॉब्लम में ना पड़े। तो हेलो दोस्तों, मैं हूँ Rabi Ray, YouTube channel tech tools report में आपका स्वागत है। अभी तक अगर चैनल को SCRIBE नहीं किया तो SCRIBE कर लीजिए और वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ ये वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें फ़ोन की सेटिंग में जाना है, फिर स्क्रॉल करके नीचे आना है। फिर यहाँ पे देखिए एक एम आई अकाउंट का ऑप्शन है, इस पर हमें टैप करना है। दोस्तों इस फ़ोन में एम आई अकाउंट बनाना ज़रूरी है। अगर आप एम आई अकाउंट बनाते हैं और ऐप्स को लॉक करने के बाद अगर पासवर्ड आप भूल जाते हैं तो एम आई अकाउंट की मदद से आप दोबारा से पासवर्ड को रीसेट कर पाएंगे। और अगर आप एम आई अकाउंट नहीं बनाएंगे, उसके बाद अगर पासवर्ड भूल जाते हैं तो आप वो ऐप को कभी ओपन नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए हमें यहाँ पे एम आई अकाउंट बनाना है। तो एम आई अकाउंट बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पे देखिए फ़ोन नंबर देने का ऑप्शन है, लेकिन हमें यहाँ पे फ़ोन नंबर नहीं देना है। हम गूगल अकाउंट से या फिर जीमेल अकाउंट से एम आई अकाउंट बनाएंगे। उसके नीचे देखिए यहाँ पे टर्म्स को एक्सेप्ट करने के लिए एक ऑप्शन है, इस पर हमें टैप करना है। फिर नीचे यहाँ पे देखिए गूगल का ऑप्शन है, इस पर टैप करते ही आपके फ़ोन में जो जीमेल आईडीज़ है वो शो कर देगा और उनमें से आप जो ईमेल अकाउंट को एम आई अकाउंट बनाने के लिए यूज़ करना चाहते हैं उस पर एक बार टैप करेंगे। टैप करते ही आपका एम आई अकाउंट बन जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह हमें एम आई अकाउंट बना लेना है। फिर हमें क्या करना है, यहाँ पे बैक जाना है, फिर थोड़ा सा हमें ऊपर जाना है। तो यहाँ पे देखिए एक ऐप्स का ऑप्शन है, इस पर हमें टैप करना है। फिर नीचे यहाँ पे देखिए app lock का ऑप्शन है, इस पर हमें टैप करना है। फिर नीचे देखिए टर्न ऑन का ऑप्शन है, इस पर टैप करना है। फिर यहाँ पे हमें एक पैटर्न लगाना है, तो लगाते हैं एक पैटर्न और दोबारा से हमें वही पैटर्न लगाना है। फिर यहाँ पे देखिए हमें नेक्स्ट पे टैप कर देना है। फिर यहाँ पे देखिए एम आई अकाउंट ऐड करने के लिए बोल रहे हैं, add your M I account to be able to reset password. तो ठीक है, हमें नीचे यहाँ पे ऐड पे टैप करके एम आई अकाउंट ऐड करना है। ठीक है दोस्तों, फिर यहाँ पे देखिए कुछ ऐप यहाँ पे सिलेक्टेड दिखाएगा, तो इनमें से आप अगर जिस ऐप को लॉक करना चाहते हैं वो है, उसको सिलेक्ट रखकर बाकी सबको इस तरह टैप करके अनसिलेक्ट कर देंगे। ठीक है दोस्तों, और अगर इनमें से कोई भी ऐप नहीं है जिसको आप लॉक करना चाहते हैं तो सभी ऐप को इस तरह अनसिलेक्ट कर देंगे। करने के बाद हमें क्या करना है, नीचे देखिए यूज़ app lock, इस पर हमें टैप कर देना है। फिर यहाँ पे देखिए दिख रहा है वेरीफाई योर Fingerprint. हमें क्या करना है, हम जिस फिंगर से Fingerprint में टच करके फ़ोन को अनलॉक करते हैं वो फिंगर से हमें एक बार यहाँ पे Fingerprint सेंसर में टच कर देना है। देखिए मैं टच कर रहा हूँ तो यहाँ पे देखिए Fingerprint ले लिया। तो अब हम Fingerprint से लॉक किया हुआ ऐप को अनलॉक कर पाएंगे। तो फिर देखिए दोस्तों हमें क्या करना है, नीचे यहाँ पे देखिए सारे ऐप यहाँ पे शो कर देगा। देखिए आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स है सारे ऐप यहाँ पे शो कर देगा। तो इनमें से आपको जिस जिस ऐप को लॉक करना है उस ऐप को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो सपोज़ मैं व्हाट्सएप को लॉक करना चाहता हूँ तो इसको मैं साइड में ये बटन को ऑन कर दूँगा। फिर मैं यूट्यूब को लॉक करना चाहता हूँ तो ये रहा यूट्यूब, इसका भी ये बटन को ऑन कर दूँगा। अब क्या करना है, यहाँ पे देखिए यूज़ फेस डाटा, इस पर आपको टैप करना है। फिर आप स्क्रीन में देखेंगे तो अपने आप ही आपका फेस ले लेगा और आप आपके फेस से भी ऐप्स को अनलॉक कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, फिर नीचे यहाँ पे देखिए want to hide sensitive notifications, इस पर टैप करना है। फिर यहाँ पे देखिए आप अगर जिस ऐप को लॉक किया है उसका नोटिफिकेशन भी हाइड करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, साइड में देखिए ये, ये जो बटन है इसको आप इस तरह ऑन कर देंगे तो आपका जो लॉक किया हुआ ऐप का नोटिफिकेशन है वो आएगा, वो आप देख पाएंगे, लेकिन उसका जो कंटेंट होगा उसमें जो लिखा होगा या फिर जो फोटोज़ होगा वीडियोस होगा वो वहाँ पे नहीं दिखेगा। उसको आपको देखने के लिए ऐप को अनलॉक करना होगा। ठीक है दोस्तों, तो आप देखिए दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ से हमें बैक जाना है। तो एक बार आपको मैं दिखा देता हूँ कि हमारा ऐप्स लॉक हुआ है या नहीं। ठीक है दोस्तों, तो हम व्हाट्सएप और यूट्यूब को लॉक किया था, तो व्हाट्सएप पे टैप करते हैं तो देखिए लॉक हो गए। यहाँ पे हम पैटर्न दे सकते हैं या फिर Fingerprint दे सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैं Fingerprint दे रहा हूँ और ये अनलॉक हो जाएगा। देखिए अनलॉक हो गए। फिर यूट्यूब को देखते हैं, ओपन करते हैं, देखिए यह भी लॉक है और इसको मैं Fingerprint से अनलॉक करता हूँ। देखिए अनलॉक हो गए। अब दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है जो हमें करना है, तो हम बैक चलते हैं app lock setting पे। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए एक सेटिंग का ऑप्शन है, इस पर हमें टैप करना है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए एक सेटिंग्स है unlock all apps at once. आप अगर ये बटन को ऑन करेंगे तो क्या होगा, अब जितने भी ऐप्स को लॉक किया है अब अगर उनमें से एक भी ऐप को अनलॉक करेंगे तो सारे लॉक किया हुआ ऐप एक ही बार में अनलॉक हो जाएगा। तो चलिए आपको मैं दिखा देता हूँ। फ़ोन को एक बार लॉक कर लेते हैं, फिर इसको अनलॉक करना है। फिर देखिए व्हाट्सएप लॉक किया हुआ है और यूट्यूब भी लॉक किया हुआ है। देखिए तो ये दोनों ऐप में से मैं अगर एक ऐप को अनलॉक करता हूँ तो मेरा दो ऐप ही अनलॉक हो जाएगा, क्योंकि मैं दो ऐप को ही लॉक किया था। देखिए इसको मैं अनलॉक करता हूँ और अब देखिए व्हाट्सएप भी अनलॉक हो गए हैं। देखिए हमें दोबारा से व्हाट्सएप को अनलॉक करने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों ये सेटिंग मुझे बहुत ही इंटरेस्टिंग लगा, आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताना। तो अब बैक चलते हैं फिर app lock setting में। फिर हमें क्या करना है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए लॉक ऑल ऐप्स, यहाँ पे साइड पे इस बटन पे आप टैप करके एक क्लिक में ही सारे ऐप को लॉक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मुझे ये नहीं चाहिए तो इसको मैं ऑफ करता हूँ। फिर नीचे चले आना है, यहाँ पे देखिए चेंज पासवर्ड टाइप, आप यहाँ पे टैप करके पासवर्ड टाइप चेंज कर सकते हैं। देखिए पैटर्न, पिन, पासवर्ड आप जो चाहे यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, फिर यहाँ पे देखिए शो पैटर्न, आप अगर ये बटन को ऑफ कर देंगे तो पैटर्न शो नहीं करेगा, सिर्फ आप Fingerprint से ही ऐप को अनलॉक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, फिर नीचे यहाँ पे देखिए दोस्तों एक सेटिंग बताना मैं भूल गया। यहाँ पे देखिए लॉक सेटिंग्स, इस पर हमें टैप करना है। फिर यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है व्हेन डिवाइस इज़ लॉक्ड, फिर यहाँ पे लिखा हुआ है व्हेन डिवाइस इज़ लॉक्ड और आफ्टर एग्जिटिंग ऐप, फिर यहाँ पे व्हेन डिवाइस इज़ लॉक्ड और in one minute after exiting app. मतलब फर्स्ट ऑप्शन है आप अगर डिवाइस को लॉक कर देंगे तो ऐप्स भी लॉक हो जाएगा। फिर यहाँ पे बोल रहे हैं आप डिवाइस को लॉक करेंगे तो ऐप भी लॉक हो जाएगा, या फिर आप जब ऐप से बाहर आएंगे उसके बाद भी ऐप लॉक हो जाएगा। फिर यहाँ पे बोल रहे हैं डिवाइस लॉक होने पर ऐप लॉक हो जाएगा और ऐप से निकलने की एक मिनट बाद ऐप अपने आप ही लॉक हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आपको यहाँ पे जो ऑप्शन चाहिए आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी जरूर कमेंट करके बताना। तो आज के लिए इतना ही, thank you, bye bye.